शाक टैंक इंडिया का दूसरा सीजन चल रहा है और ये लोग अब कुछ लोगों के स्टार्टप्स में इक्विटी खरीटते न जराएंगे लेकिन अभी इनका खुद का बिजनिस कैसे चल रहा है देखे बोट वाले अमन गुपता को छोड़ कर बाकि सब का बिजनिस लॉस में है सुगर कोस्मेटिक वाली विनीता सिंग को पिछले साल 75 करोड रुपया का लॉस था ममार्थ वाली गैजल अलको पिछले साल 14 करोड रुपया का प्रॉफिट हुआ यह हर बंदे के लेंस कार्ट वाले अकाउंट में 2000 रुपया जो क्रेडिट करते हैं तो शाक्स के बारे में जो आपको कहना है आप कमेंट सक्सें में बता सकते हैं और सी और वीडियो के लिए दानिकी को सब्सक्राइब कर लीजिएगा थेंक्यू